हेलो एवरीवन, आज है 18 जुलाई और आज इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं Reliance Power के बारे में। देखिए, तेरह रुपए का ये शेयर है और तेरह रुपए के इस शेयर में काफ़ी ज़्यादा अप्स एंड डाउन्स हमें पिछले कुछ दिनों में देखने को मिले हैं। बहुत ही नीचे के लेवल से एक बड़ी रफ्तार हमने देखी और एक बड़ी रफ्तार के बाद एक बड़ी प्रॉफिट बुकिंग भी हमने यहाँ पर देखी, गिरावट भी हमने देखी। वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि तेरह रुपए के ऊपर जब शेयर ट्रेड कर रहा है तो बाइंग के मौके यहाँ पर बन रहे हैं कि नहीं। तो वीडियो को शुरू करूँ उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे videos हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो शुरुआत करते हैं हम सबसे पहले एक बड़ी खबर के साथ कि भैया Reliance Power allot 59.50 crore equity shares, 73 crore warrants to in Reliance Infra. तो देखिए, पिछले काफ़ी समय से चर्चा चल रही थी कि Reliance Power और रिलायंस इंफ्रा में जो रिलायंस ग्रुप है वो कहीं ना कहीं अपनी जो हिस्सेदारी है उसको बढ़ाने वाला है, कुछ शेयर्स खरीदने वाला है और इसकी वजह से ही शेयर में हमें पिछले कुछ दिनों में एक बड़ी रफ्तार हमने देखी। चार रुपए का शेयर हमने भाई साहब सत्रह अठारह रुपए तक ट्रेड करते हुए देखा, एक बड़ी तेज़ी आई, लेकिन अब नीचे भी आया है। फाइनली यहाँ पर अगर हम देखने की कोशिश करें तो अप्रूवल शेयर होल्डर की तरफ से मिल चुका है पोस्टल बैलेट के थ्रू। आप देखिए यहाँ पर Reliance Power Limited has allotted 59.50 crore equity shares on 73 crore and 73 crore warrant convertible into the equivalent number of equity shares. तो यहाँ पर बड़ी चीज है। अब देखिए, इतना ही नहीं, Reliance Infrastructure and other promoter group in Reliance Power increase to 24.98%। देखिए 24.98% तक की इंक्रीज हुई है और आने वाले समय में और अपनी हिस्सेदारी को बढ़ा सकते हैं ये और 38.24% तक इसको लेकर जा सकते हैं। तो देखिए, इनकी एक हिस्सेदारी बढ़ने से एक कहीं ना कहीं लोगों को ये लगता है, भरोसा आता है कि अच्छा प्रमोटर यहाँ पर इतनी सारी क्वांटिटी खरीद रहे हैं, मतलब दोबारा यहाँ पर कुछ होने वाला है, शेयर दौड़ने वाला है, तेज़ी आने वाली है, चलो हम भी पैसा लगाते हैं। तो ये एक तरीके की मेंटालिटी सब लोगों में आती है, ठीक है, सब में आती है, छोटे बड़े हर स, हर किसी में आती है। हालांकि जो बहुत बड़े इन्वेस्टर्स होते हैं वो जनरली इस चीज़ में नहीं पड़ते हैं, वो जनरली कंपनी की बैलेंस शीट देखते हैं, कंपनी का वैल्यूएशन देखते हैं और उसके बाद यहाँ पर पैसा लगाते हैं। अब देखिए, the company has one of the largest portfolio in power project in the private sector in India based on coal, gas and renewable energy with operating portfolio of 5949 megawatts का इनका इतना बड़ा पोर्टफोलियो है। तो ओवरऑल देखा जाए तो एक बड़ी खबर यहाँ पर आई है, और लेकिन फिर भी शेयर के प्राइस में कोई इतना बड़ा इंपैक्ट नहीं देखने को मिला, क्योंकि देखिए ये जो खबर आई थी ये 15 जुलाई की थी, ठीक है, 15 जुलाई की खबर थी। 15 जुलाई को अगर हम देखें तो भैया मार्केट ओपन था, कोई बड़ा असर देखने को नहीं मिला है यहाँ पर मार्केट में उस दिन भी। तो ये कहना कि भैया बहुत बड़ी तेज़ी, देखिए जो तेज़ी आनी थी इस खबर के चलते वो ऑलरेडी आ चुकी है, ठीक है।
सबको पता था कि भैया हिस्सेदारी बढ़ने वाली, तेज़ी यहाँ पर देखने को मिल चुकी है, इसमें कोई बड़ी बात यहाँ पर नहीं। लेकिन हाँ अभी भी थोड़ी थोड़ा बहुत ऑयल बाकी है, थोड़ी बहुत यहाँ पर तेज़ी देखने को मिल सकती है, लेकिन फिर भी फिर भी मैं ये सलाह दूंगा कि जो तेज़ी आएगी ना यहाँ पर, ये जो खबर आएगी, जो तेज़ी आएगी, तो मेरी बाइंग की रिकमेंडेशन तो नहीं है, लेकिन अगर अच्छी खासी तेज़ी बनती है और आपने खरीदारी करके रखी है तो आप यहाँ पर फ़ायदा उठाकर एग्जिट कर सकते हैं। देखिए Reliance Power में मैं बाइंग की रिकमेंड बिल्कुल भी नहीं करने वाला हूँ, क्योंकि देखिए ये कंपनी भले ही प्रमोटर अपनी हिस्सेदारी को बढ़ा रहे हैं, लेकिन फिर भी कई सारी दिक्कतें हैं। देखिए मानता हूँ प्रमोटर ने अपना कर्जा भी यहाँ पर कम किया है, लेकिन अभी भी जो रिलायंस ग्रुप, जो अनिल अंबानी ग्रुप की कंपनी है, उस पर भरोसा करना, मैनेजमेंट, देखिए आप जब भी किसी कंपनी में पैसा लगाते हैं ना तो आप उनके मैनेजमेंट को देखते हैं, ठीक है, कि भैया मैनेजमेंट कैसा है, वैल्यूएशन कैसी है, प्रॉफिट कर रहा है कि नहीं कर रहा है। तो यहाँ पर ये सारी चीज़ें अगर मैं देखूँ तो मुझे ये Reliance Power, देखिए मैं प्रैक्टिकली यहाँ पर बात कर रहा हूँ, ठीक है, तुक्के में तो भैया बहुत कुछ जा सकता है। देखिए तुक्के तुक्के में यहाँ से एक बहुत बड़ी तेज़ी भी आपको देखने को मिल सकती है, लेकिन अगर मैं लॉन्ग टर्म की बात करूँ, ठीक है, लॉन्ग रन की बात करूँ, तो लॉन्ग रन में मुझे उतना पोटेंशियल नहीं दिखता है यहाँ पर। बाकी मर्जी आपकी है। देखिए मैं जो बोलता हूँ वो मेरा पर्सनल ओपिनियन है, ठीक है। अगर आपको लगता है कि यहाँ पर पैसा बन सकता है तो भाई साहब आपकी मर्जी है, आप यहाँ पर जितना चाहे जी भर के पैसा लगा सकते हैं, लेकिन मैं अवॉइड करने की सलाह यहाँ पर दूंगा, क्योंकि मुझे अभी भी थोड़ा बहुत भरोसा यहाँ पर नहीं बन रहा है, ठीक है, अभी भी नहीं बन रहा है। हालांकि मैं देखूंगा कुछ वक्त के बाद, अगर लगेगा कि हाँ शेयर सस्ता हो चुका है, काफ़ी नीचे अगर सस्ता मिल रहा होगा, काफ़ी नीचे के लेवल पर मिल रहा होगा, या फिर कोई अच्छी कॉन्क्रीट चीज़ यहाँ पर बन रही होगी, तो डेफिनेटली मैं आपको यहाँ पर बताऊँ कि हाँ अब चीज़ें अच्छी हो रही, अब यहाँ पर बाइंग कर सकते हैं। लेकिन अभी के लिए मुझे लगता है कि Reliance Power जो है, टेक्निकल रेटिंग भी अभी उतनी कोई शानदार देखने को नहीं मिल रही है, लेकिन according to money control user 82% लोग खरीदने की सलाह दे रहे हैं, 8% लोग बेचने की बात कर रहे हैं और 10% लोग यहाँ पर होल्ड करने की नसीहत दे रहे हैं। मतलब ज़्यादातर लोगों का यहाँ पर पॉजिटिव रवैया है। रेवेन्यू में देखें तो गिरावट आई है, लेकिन अब धीरे धीरे उस गिरावट को कंट्रोल में रखा जा रहा है, इस ये तो ये अच्छी बात है। प्रॉफिट्स इसका इंक्रीजिंग मोड में देखने को मिला है। 2021 में कंपनी को मुनाफा हुआ, हुआ है, वो भी 450 करोड़ से भी ज़्यादा का ये प्रॉफिट है, जो कि बेहतर मैं मानता हूँ। लेकिन फिर भी कंपनी की मैं बात करूँ, प्रमोटर की 19% की होल्डिंग धीरे धीरे 9% पर आ चुकी और अब अपनी होल्डिंग को ये काफ़ी हद तक बढ़ाने वाले। देखिए मैं कहूँगा कि तेज़ी देखने को मिलेगी यहाँ पर, ठीक है, तेज़ी आएगी, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि तेज़ी नहीं आएगी, तेज़ी ज़रूर आएगी, अगेन मैं कह रहा हूँ तेज़ी आएगी। लेकिन बाइंग की रिकमेंडेशन मैं इसीलिए नहीं दे रहा हूँ क्योंकि देखिए तेज़ी आती है पहले तो देखो खरीदने का मौका नहीं मिलेगा, ठीक है, और जब मौका मिलेगा तब उस लेवल पर होगा कि आप फंस जाओगे उस लेवल पर, क्योंकि जब गिरना शुरू होगा तब बेचने का मौका नहीं मिलेगा या फिर आपको बेचने का मन नहीं करेगा, इतनी, इतना नीचे टूट चुका होगा। तो अगेन मैं कहना चाहूँगा कि Reliance Power में अभी मेरे हिसाब से अवॉइड करना ज़्यादा बेहतर रहेगा। और Reliance Power देखिए तेज़ी आने की उम्मीद है, मैनेजमेंट का जो डिसीजन है डेफिनेटली उसका वेलकम किया जाना चाहिए और मैनेजमेंट दोबारा यहाँ पर रिलायंस इंफ्रा और Reliance Power पे फोकस कर रहा है, ये भी हमें समझना चाहिए। बाकी अनिल अंबानी ग्रुप की कंपनियों का कोई फ़ायदा नहीं है इन सारी चीज़ों से, सिर्फ इन दो कंपनियों का थोड़ा बहुत फ़ायदा होना चाहिए कुछ वक्त के लिए, लेकिन लॉन्ग रन में तो भैया यही देखा जाएगा कि कंपनी क्या परफॉर्म कर रही है, कंपनी का वैल्यूएशन कैसा है, कंपनी प्रॉफिट कमा रही है कि नहीं कमा रही है, जो कर्जे की हम यहाँ पर बातचीत कर रहे हैं वो कर्जा कंपनी चुका रही है कि नहीं। तो कंपनी के ऊपर कर्जा भी बहुत ज़्यादा है, हालांकि क-, क-, इन लोगों ने कर्जा चुकाया ज़रूर है, लेकिन फिर भी अभी भी बहुत बड़ा कर्जा इनके ऊपर है। ओवरऑल Reliance Power हाँ तेज़ी दिखा सकता है ये शेयर, हो सकता है कि पंद्रह सोलह रुपए के आसपास पहुंच जाए, लेकिन फिर भी मैं कहूँगा कि अवॉइड करिए अभी के लिए। अभी के लिए यहाँ पर पड़ने की ज़रूरत नहीं है। हाईली वॉलेटाइल कर रहा है ये शेयर और ये खबरों के आधार पर है, ठीक है, न्यूज़ के आधार पर है ये। और तो मेरे हिसाब से Reliance Power की जगह और भी बेहतर शेयर्स है जिसमें आप अपना पैसा लगा सकते हैं और ख़रीदारी करिए। तो अगर मैं कह रहा हूँ बेचने की सलाह मेरी इस लेवल पर नहीं है, तेज़ी आने वाली है, सोलह सत्रह रुपये के आसपास निकलता है, तो उस लेवल पर अगर आप चाहें तो प्रॉफिट ले सकते हैं। वीडियो को यहीं पे एंड करूंगा, पसंद आया हो तो लाइक करो, शेयर करें, चैनल पर अगर आप पहली बार आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और Reliance Power के बारे में आप क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिखकर बता सकते हैं। Thank you.